तो आज की video में बात करते हैं कि अगर आपका जो Background Verification होता है वो प्रीवियस कितनी कंपनीज़ का होता है, कि आपकी प्रीवियस एक कंपनी, दो कंपनी, तीन कंपनी या पांच कंपनीज, कितनी कंपनीज़ का Background Verification प्रीवियस होता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जो Background Verification इनिशिएट करते हैं तो वो one by one, one by one companies का इनिशिएट करते हैं। अब जैसे मान लो आपने कहीं ज्वाइन किया, इसके बाद वहाँ से Background Verification इनिशिएट हुआ, तो जो आपकी प्रीवियस पहली कंपनी है तो वो उस पहली कंपनी को वो मेल करते हैं, कॉल करते हैं वहाँ के एचआर डिपार्टमेंट को या उस प्रोसेस को। अगर उनको वहाँ से ये डिटेल मिल जाती है, जैसे वो पूछते हैं कि ये जब एम्प्लॉय आपके पास आया था तो उसे कितने साल का एक्सपीरियंस था, या अगर उन्हें डिटेल वहाँ से मिल गई तो क्या करते हैं, Background Verification 40% केस में वहीं स्टॉप कर देते हैं, आपकी प्रीवियस कंपनी के करके वहीं स्टॉप कर देंगे। जब उन्हें ये डिटेल नहीं मिलती है कि आपकी प्रीवियस कंपनी नहीं बताती है, तो वो मेल फिर फॉरवर्ड करते हैं सेकेंड कंपनी को। मतलब वही मेल नहीं, एक नया मेल बनाते हैं और नया कॉल बनाते हैं, वो फॉरवर्ड करते हैं आपकी प्रीवियस टू प्रीवियस कंपनी को, और वहाँ से वो डिटेल लेने की कोशिश करते हैं कि इस एम्प्लॉय ने आपके यहाँ कब ज्वाइन किया था। तो इन केस अगर आपकी प्रीवियस टू प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन ने अगर सारी डिटेल दे दी तो वहाँ से चांस बनते हैं कि 70% आपका Background Verification स्टॉप हो जाता है और उसे क्लियर कर दिया जाता है। लेकिन अगर वहाँ से भी डिटेल नहीं मिलती है तो previous to previous to previous company को वो लोग मेल करते हैं और कॉल करते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब सीधा सा है कि जो आपकी लास्ट थ्री कंपनीज़ हैं उन थ्री कंपनीज़ तक वो लोग Background Verification करते ही करते हैं। वो मतलब उसमें कोई चांस नहीं कि आपकी लास्ट थ्री ऑर्गेनाइजेशन का Background Verification ना करें। लास्ट थ्री कंपनीज़ के आपके Background Verification होगा ही होगा। और इससे ज़्यादा कंपनीज हैं, मान लो आपने कहीं पांच कंपनी स्विच कर दी हैं या आठ कंपनी स्विच कर दी हैं, तो ये हो सकता है कि उतना प्रीवियस जाके Background Verification नहीं करते हैं, लेकिन आपकी प्रीवियस तीन कंपनी का Background Verification हंड्रेड परसेंट होता है। केस अगर आपका प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन बंद हो जाता है या प्रीवियस टू प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन बंद हो जाता है तो फिर क्या प्रूफ होता है कि आपने वहाँ पे जॉब किया? तो उसका सीधा सा सिंपल सा सिर्फ एक ही तरीका है, जो आपका ऑफर लेटर आता है, जो आपका ज्वाइनिंग लेटर आता है, ये सारी चीज़ें आपके पास ऑन मेल होना चाहिए, मेल कम्युनिकेशन होना चाहिए। वो जीमेल पे हो या कोई भी सा भी मेल अगर आप यूज़ करते हो तो जीमेल पे सारे कम्युनिकेशन होना चाहिए उस कंपनी के डोमेन नेम से। तो वो ज्वाइनिंग लेटर, ऑफर लेटर या आप जब रिजाइन करते हो या आपका एक्सपीरियंस लेटर आता है, तो ये सारी चीज़ें आपके पास ऑन मेल होनी चाहिए। इसके अलावा अगर कंपनी बंद हो जाती हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका Background Verification डन हो जाएगा जब वो सारी चीज़ें आप नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन को फॉरवर्ड कर देते हो तो। और अगर आपके पास कोई मेल कम्युनिकेशन नहीं है, आपके पास केवल हार्ड कॉपी है, तो ये वैलिडेशन नहीं होता है, ये उसको वैलिडेट नहीं करते हैं और आपका Background Verification हो जाएगा कैंसिल और आपकी जॉब चली जाएगी आपके हाथ से। तो जहाँ भी जा रहे हो, जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो, सारे डॉक्यूमेंट्स आप on mail low, resignation on mail low, last working day on mail लो, यानी कि जो भी है ना मेल कम्युनिकेशन करो, that is called officially written communication ना, तो वो चीज़ होनी चाहिए आपके पास। और इसके अलावा अगर आप कुछ प्रॉब्लम, कंपनी बंद हो जाती है, Background Verification नहीं करती, वो सारी चीज़ें, तो इस केस में हैंडल हो जाता है आपके ऑन मेल से। कई बार कंपनीज नहीं भी करती हैं, अगर आप वहाँ से कुछ पंगे करके निकलो तो उस चीज़ से वो काफ़ी सारी सॉर्ट आउट हो जाती हैं और उस चीज़ से वो चीज़ें हैंडल हो जाती हैं। तो बस यार दोस्तों आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो video के नीचे रेड कलर का बटन दे रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर रियलिटी बेस पे वीडियोस आपको मिलते रहते हैं। वीकली में दो तीन दो तीन आपको वीडियोस मिलते रहते हैं। मेरा नाम है shubham, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत।